हेलो एवरीवन, आज आप लोग पढ़ने वाले हैं it couldn't be done English class eight chapter ten. It couldn't be done का हिंदी में मतलब होता है कि यह काम नहीं हो सकता या यह काम नहीं किया जा सकता। जैसे कि ढेर सारे लोग आपसे मिलते होंगे आपके लाइफ में जो कहते होंगे कि आपसे ये काम नहीं हो सकता है, ठीक है। ये जो चैप्टर है बेसिकली मोटिवेशन टाइप चैप्टर है जिसको हम आज पढ़ेंगे। वार्म अप पे दिया गया है इसमें work in pair. Have you ever felt that there are things you will never be able to do, ठीक है, यानी कुछ ऐसे भी काम हैं जिसे आपने फील किया होगा या महसूस किया होगा कि ये जो काम है मुझसे बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। Did you give up easily और did you attempt the ask project process, ठीक है, क्या जो वो जो काम थी आप जो करने वाले थे, मीन्स जो आप कह रहे थे कि ये जो काम है मुझसे नहीं हो सकता है, क्या आप उस काम को छोड़ दिए इतनी आसानी से या आपने उसको कई बार अटेम्प्ट किया? आपको या आपके लाइफ में ढेर सारे समय ऐसे भी आते हैं जो कि आप एक बार किसी काम को करते हो तो उसमें आप सक्सेस नहीं हो पाते हो या उसमें फेल हो जाते हो, ठीक है। लेकिन हमें एक ही बार ट्राई करके उस काम को छोड़ देना नहीं चाहिए, हमें कई बार ट्राई करना चाहिए। अगर उसके बाद से सफलता नहीं मिलती है तो हमें टारगेट को नहीं बदलना चाहिए बिल्कुल, आ, बल्कि हमें क्या करना चाहिए, हमें जिस तरह से हम लोग काम कर रहे थे उस रास्ते को बदलना चाहिए। So mention the people who increased you that those who discourage you. आपको क्या करने हैं, अपने दिमाग में उन लोगों को के नाम लिखने हैं या रखने हैं जो आपको इंक्रीज करते हैं, ठीक है, किसी काम को करने के लिए इंक्रीज करते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी आप, आपके लाइफ में मिलेंगे कि जो आपको डिस्करेज करने में क्या करेंगे, लगे रहेंगे या आपके टांग पकड़ के पीछे खींचने में लगे रहेंगे। How did you deal with the people with negative opinion, जो आपको निगेटिव ओपिनियन देते हैं, निगेटिव सजेशन देते हैं, आप उन तरह के लोगों के साथ किस तरह व्यवहार करते हैं। Discuss with your partner and work out more logical way of doing what you had attempt in your youthfulness, ठीक है। इसमें कह रहा है कि आप क्या करो, जो भी काम करो उसको लॉजिकल वे में करना शुरू करो, ठीक है। और कितनी बार उस काम को आपने अटेम्प्ट किया अपने जब, जब आप जवान थे, यूथ थे, ठीक है। सो इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि एक लड़का रहता है, ठीक है, जो मैराथन की दौड़ में वो भाग लेना चाहता है, पार्टिसिपेट करना चाहता है, लेकिन ढेर सारे लोग ऐसे उसके अगल-बगल होते हैं जो उसको डिस्करेज करते हैं, ठीक है।
प्रोत्साहन नहीं देते हैं, वह सीधे कहते हैं कि वो ये जो काम है तुमसे नहीं हो पाएगा या ये तुम्हारे बस की नहीं है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Read this poem that has been converted into the picture story. ये जो पोएम है बेसिकली पिक्चर स्टोरी में बताया गया है, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर। This young man refuse to be cowed down by discouragement, यानी जो इंसान है क्या है, वह रिफ्यूज करता है, मतलब मना करता है जो भी लोग उसको डिस्करेज करते हैं कि आप मतलब तुमसे नहीं हो पाएगा। That come from different quarters. So यहाँ पे है it couldn't be done. यहाँ पे पहला पिक्चर हम लोग स्टार्ट करते हैं। दिया है somebody said that it couldn't be done, ठीक है, यानी ये जो है मैराथन में क्या है भाग लेने वाला लड़का, ठीक है, इसके ऑफिस में कुछ लोग रहते हैं या उसके अगल बगल कुछ लोग रहते हैं, कहते हैं कि ये जो काम है तुम नहीं कर पाओगे या तुम्हारे बस की नहीं है। But he with chuckle reply, लेकिन ये जो बंदा है रिप्लाई देता है, हंस के रिप्लाई देता है दैट की मे it couldn't be, हो सकता है यह नहीं हो सकता है, मीन्स हो सकता है मैं ये नहीं कर पाऊँ, but he would be one, लेकिन वो ऐसा बनना चाहता है कि वो इस काम को कर दे, ठीक है। नेक्स्ट क्या होता है, who don't who don't who'd say so till he would try, ठीक है, यानी ये बातें कर रहे हैं सब कि वो उसने मना नहीं किया कि मैं वो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन वो कहा कि वो क्या करेगा, ही वुड ट्राई, वो क्या करेगा, ट्राई करेगा, ठीक है, कोशिश करेगा, आखिर में क्यों नहीं होगा। नेक्स्ट है सो ही बकल राइट इन, ठीक है, इसके बाद किया बकल राइट इन का मतलब होता है, बकल मीन्स मतलब होता है फास्टनेट समथिंग और buckle down to something to start do to do something seriously. कोई भी ऐसा काम जो आप सीरियसली उसको स्टार्ट करना चाहते हो उसको बोलते हैं बकल, ठीक है। तो ये जो है वो आप सीरियसली अपने काम को स्टार्ट कर देता है करना, प्रिपरेशन करना शुरू कर देता है, ठीक है, मैराथन में भाग लेने के लिए भाग ले लिया उसमें, ठीक है, और वो सोच रहा है कि इस तरह से मैं प्रिपरेशन करूं कि मैं इसमें जीत जाऊं। With the trace of the grin on his face, यानी ट्रेस ऑफ ए ग्रीन का मतलब होता है a very small amount of something here just a thin of a grin, ठीक है, यानी काफ़ी थोड़ा, ठीक है। If he worried he he did, अगर जब वो काम करने जा रहा था, मीन्स अपनी जो प्रैक्टिस थी वो शुरू करने जा रहा था, तो वो क्या होता है, काफ़ी चिंतित होता है, लेकिन उसको वो छिपाता है, ठीक है। क्या होता है इसके बाद से, he started to sing as he tackle the things, जैसे ही वो अपने काम में जुट गया वह अपने मतलब गीत गाना शुरू कर दिया, ठीक है। ये क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं यहाँ पर सीढ़ियों से चढ़ने के लिए, ठीक है, ताकि उसको दौड़ने में मदद मिले। इसके बाद से क्या होता है, that couldn't be done, यानी कई बार ऐसा भी दिमाग में हम लोगों के आता है, कोई भी काम करते हैं तो ऐसा लगता है कि अब भाई हमारे बस की नहीं है, हम लोग इस काम को बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। And he did it. और हम लोग ऐसा सोचते हैं और हमारी जो काम होती है, ठीक है, अगर हम कंसिस्टेंटली काम करते हैं, उस पर लगातार काम करते जाते हैं, तो उसमें हमें सक्सेस मिल ही जाती है। इसके बाद से क्या होता है, समबॉडी स्कॉप्ड। सो स्कॉप्ड का मतलब होता है कि talked about something or somebody in a way that made it clear that you think they are stupid or ridiculous, ठीक है। समबॉडी स्कॉप मतलब होता है कि कुछ लोग आपके बारे में बुराइयां करेंगे, कुछ लोग आपकी निंदा करेंगे, ठीक है, कुछ लोग आपको बेवकूफ़ भी बोलेंगे। वो you will never do that, और ऐसा भी कहेंगे कि तुम लोग कब तुम जो हो वो जो करना चाहते हो वो कभी भी नहीं कर सकते हो। At least no one ever has done it, और ये भी कहेंगे कि कोई भी इस काम को आज तक नहीं किया है। बट ही टुक, लेकिन अगर जो ठान लेगा वो क्या करेगा, but he took off his coat, अपने कोट को निकालता है, ठीक है, वो अपने कोट को निकालता है। And his, and he took off his hat, और अपने हैट को भी निकालता है, ठीक है। Then and the first things we knew he would begin it. सबसे पहला एक काम होता है, चाहे कोई भी हमारे बारे में कुछ भी कहे, ठीक है, चाहे वो हमारी बुराइयां करे, हमारी निंदा करे, ठीक है, या हमें बेवकूफ़ भी बोले, तो हमें उसको पलट कर जवाब नहीं देना। हमें किस तरह जवाब देना है उनको, हमें लाइफ में सक्सेस बनकर उनको जवाब देना है। तो किसी भी काम को या किसी भी काम को आप अपने दिमाग में सोचते हो कि हाँ मुझे ये चीज़ें करनी है, तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको, आपको उस काम को स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आप उस काम को स्टार्ट नहीं करते हो तो आप उसमें कभी भी सक्सेस नहीं बन सकते हो। सिर्फ आप सोचते रह जाओगे दिमाग में तो इससे काम नहीं चलने वाला है, आपको उस काम को शुरुआत भी करना होगा। With a lift of his chin and a bit of grin without any doubting for क्यूडिक, ठीक है। अब ये क्या कर दिया, वो अपने खाने पीने के सामान जो है डाइट, ठीक है, जो होता है ना, जो डाइट लेते हैं, मीन्स ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें, ऑयल वाला ज़्यादा चीज़ें नहीं खाते हैं, ठीक है, और अपनी वजन को घटाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये क्या किया, फ्रूट या सब्जियां खाना शुरू कर दे रहा है। और इसके बाद वो क्या कर रहा है, अपने जो भी काम कर रहा है उस पर डाउट नहीं कर रहा है कि मैं ये कर पाऊँगा भी या नहीं, ठीक है। वो क्या कर रहा है, बिना डाउट के अपने काम को करता जा रहा है। इसके बाद से क्या हुआ, ही स्टार्टेड टू सिंग, इसके बाद वो गीत भी गाता है। And as he tackle the things, जैसे ही वो अपने चीज़ों को स्टार्ट कर देता है, ठीक है, दैट couldn't be done, कि वो चीज़ें नहीं हो सकती हैं, एंड ही डिड इट, और वो क्या करता है, उस चीज़ों को कर देता है। इसके बाद है there are thousand to tell you it can not be done, यानी आपके पीछे हजारों लोग हैं बातें करने वाले कि आप उस चीज़ को नहीं कर सकते हो। There are thousands to prosper failure, और आपको आपके पीछे हजारों लोग हैं जो आपके फेल्यूर को दिखाने के लिए या आपको फेल्यूर साबित करने के लिए आपके पीछे लगे रहते हैं। There are thousands to point out to you one by one, और हजारों लोग हैं आप पे उंगलियां उठाने के लिए, लेकिन आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं खोना है, आपको कॉन्फिडेंस रखना है और अपने काम को करते जाना है। Then after the danger that wait to assail you, अगर आप जिस काम को सोच लिया, आप जिस काम को कर रहे हो, अगर आप उस काम को नहीं कर पाए तो जो आपके पीछे जो लोग हैं वो लोग काफ़ी बुराइयां करेंगे। तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए तैयार होना पड़ेगा, ठीक है। मीन्स कोई भी कुछ भी कहे, हमें अपने काम को करते रहना है। And but just buckle in with the beat of green, और हमें क्या करना है, अपने काम में लगे रहना है और हमें अपने चीज़ों को इम्प्रूव करने में लगे रहना है। और हमें क्या करना है, अपने चीज़ों को हमेशा वन बाय वन करके इम्प्रूव करनी है, ठीक है। और हमें अपने काम को स्टार्ट करने हैं। And just take off your coat and go to it, ठीक है। और ये क्या किया, अपने कोट को निकालता है और इसके बाद से रन के लिए शुरू हो जाता है। और इसके बाद से इतनी तैयारियां करने के बाद just start to sing as you tackle the things, जैसे ही अपने काम को स्टार्ट करते हो ऐसा सोचो कि मैं गीत गा रहा हूँ, ठीक है। मीन्स आपको उस बारे में ज़्यादा चिंता नहीं करनी है। That couldn't be done, जो लोग कह रहे थे कि ये नहीं हो सकता है, देन क्या हो गया, फिनिश, मीन्स आपने कर दिखाया। और जो आपको जीत हासिल हासिल करनी थी या आपको जो सक्सेस पानी थी, आपने सक्सेस पा लिया, ठीक है। तो ये जो मैराथन के लिए इसमें इस स्टोरी में तैयारियां कर रहा था, ठीक है, वो क्या करता है, लोगों की बात नहीं सुनता है, वो अपनी आप की सुनता है और अपना जो टाइम टेबल होता है, अपने हिसाब से जो चीज़ें होती है करना, वो करते जा रहा था। इससे क्या होता है, लास्ट में उसको सक्सेस मिल जाती है। तो ये था इस चैप्टर की स्टोरी कि हमें हमारे पीछे हज़ारों लोग हैं बातें करने वाले, बुराइयां करने वाले, लेकिन हमें उसको नहीं सुननी है और हम जो भी चीज़ें कर रहे हैं उसको हमें लगातार करनी है। अगर हमें एक दो बार फेल भी हो जाते हैं उस काम में तो कोई बात नहीं, हमें फिर से ट्राई करना चाहिए। अगर हम ट्राई नहीं करते हैं तो हम क्या हो जाते हैं, पहले ही फेल हो जाते हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.